Hello everyone, welcome to CUET PG Adda247। स्वागत है आप सभी का। मैं सोनू कुमार, आप सभी का मेंटर, आप सभी का वेलकम करता हूं, स्वागत करता हूं। देखिए, बहुत सारे विद्यार्थी यहां पर जो हैं हमारे चैनल के थ्रू CUET PG की तैयारी कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पर बहुत सारे बच्चे जो हैं वो coqp12 और coqp11 की तैयारी में लगे हुए हैं। यानी कि MBA का सिलेबस जो है वो बहुत कंफ्यूजिंग हो चुका है। कुछ बच्चे सोचते हैं कि MBA का सिलेबस जो है, मतलब पेपर कोड जो है वो coqp11 में भी आता है और coqp12 के अंदर में भी आता है। अब यहाँ पर इस कंफ्यूजन को दूर करते हैं और बेसिकली MBA का सिलेबस क्या है उसके बारे में थोड़ा सा हम जानकारी प्राप्त करेंगे इस वीडियो में कि ऑफिशियल सिलेबस जो जारी किया गया है वो ऑफिशियल सिलेबस है क्या और कैसे तैयारी होगी, कैसे हम तैयार करना है, है ना, उन बातों के बारे में थोड़ा सा हम यहाँ पर डिस्कशन करेंगे और कैसे मैं आपकी इस तैयारी में मदद कर सकता हूं उसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। तो MBA का सिलेबस जो है वो कैसा, पेपर लेवल क्या रहने वाला है, क्या हमें स्कोर करना है, उन सभी बातों के बारे में हम यहाँ पर थोड़ा सा जानेंगे। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर अगर आप बात करोगे तो अगर ध्यान से आपने कभी देखा होगा तो जब आप pgcuet.samarth.ac.in इस वेबसाइट पर जब आप जाते हैं तो सिलेबस आपको प्राप्त होता है, जहां पर जनरल पेपर है, general mba coqp12, ठीक है, के अंदर में हम चलेंगे। यहां पर जब आप इस पर क्लिक करोगे व्यू डाउनलोड पर, तो आपके सामने एक खुलेगा पीडीएफ जहां पर लिखा होगा जनरल पेपर mba coqp12, ठीक है। अब इसके सिलेबस और पैटर्न की अगर हम बात करें तो यहां पर क्या दिया गया है जरा सा हम ध्यान से समझ लेते हैं थोड़ा सा, ठीक है। अगर हम चलते हैं नीचे तो नीचे आपके पेपर के बारे में यहां पर दिया हुआ है कि जो पेपर पैटर्न रहने वाला है वो क्या है। यहां पर देखो दिया हुआ है कि जो क्वेश्चन आएंगे वो 75 क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे। सारे क्वेश्चन जो होंगे वो सब्जेक्ट स्पेसिफिक नॉलेज, यानी कि जो जो पेपर आपके जनरल पेपर में रखा गया है उसके सवाल होंगे। सारे क्वेश्चंस कंपलसरी हैं और साथ में क्वेश्चंस जो होगा वो बाइलिंगुअल होगा, यानी कि इंग्लिश और हिंदी दोनों ही माध्यम में सवाल जो हैं वो आपके दिए हुए रहेंगे। अगर हम वहीं पर बात करते हैं इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन की, तो इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन में क्या-क्या दिया गया है। इंग्लिश के अंदर में इंग्लिश ग्रामर है, आपके एरर्स हैं, आप पैराजम्बल्ड हैं, सेंटेंस करेक्शन दिया गया, सेंटेंस इंप्रूवमेंट दिया गया, reading comprehension, paragraph completion, one word substitution, synonyms, antonyms, idioms और फ्रेजेस। अगर आप इंग्लिश चूज करते हैं तो ये टॉपिक्स आपके सिलेबस में दिया गया है जो आपको पढ़ना है, सवाल यहां से पूछे जाएंगे। हिंदी पाठ बोधन की अगर हम बात करें, हिंदी कॉम्प्रिहेंशन की, तो हिंदी व्याकरण, अशुद्ध प्रयोग यानी कि एरर्स हो गया, परिच्छेद का उचित क्रम, वाक्य शुद्धि, वाक्य परिष्कार, पाठ बोधन, वाक्य की पूर्णता, अनेक शब्द के लिए एक शब्द, समानार्थिक और विलोम शब्द, मुहावरे और कहावतें, ये सारे के सारे हिंदी कॉम्प्रिहेंशन के अंदर में टॉपिक रखा गया है। वहीं पर अगर हम बात करते हैं क्वांटिटेटिव एबिलिटी, क्वांट की, मैथ की, तो partnership, SICI, simple interest, compound interest, profit loss, percentage, pipe cistern, time speed distance, train वाला problem, work wages, time and work, ये सारे के सारे क्वांट के पोर्शन बनाए हुए हैं। लॉजिकल रीजनिंग की अगर हम बात करें तो ranking test, linear arrangement, matrix arrangement, sequence, Statement argument cause effect, statement assumptions, statement conclusion, number series, blood relation, coding decoding, inference, non verbal reasoning, analogy test, symbol based problem जो आपके मैथमेटिकल ऑपरेशन होते हैं, नॉन वर्बल मतलब जो फिगर वाले क्वेश्चंस होते हैं, mirror image, water image, paper folding, cutting, hidden figure, वो सारे क्वेश्चंस, डायरेक्शन डिस्टेंस हो गए, ये सारे टॉपिक्स आपके रीजनिंग में रखे गए हैं। उसके बाद आता है पोर्शन हमारा डीआई का, data interpretation, pie chart, line chart, bar graph, tabular chart, mix graph, data sufficiency, graph number system, tabulation, sets and Venn diagram. अब ये पूरा सिलेबस है जो कि आपके एमबीए के जनरल पेपर जो होने वाले हैं एंट्रेंस सीयूईटी पीजी का, उसमें आने वाला है। इसमें कोई भी कंफ्यूजन आप मत रखिए कि हमें क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है। ये पूरा सिलेबस है, ये पूरा सिलेबस आपको पढ़ना है। आपने देखा कि 75 क्वेश्चंस जो हैं वो आपके यहां पर पूछे जा रहे हैं और ये 75 क्वेश्चंस आपके लिए इतना मैटर करता है आप नहीं जान रहे हो। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो होने वाले हैं वो होने वाले हैं 75, जो कि 300 मार्क्स कैरी करता है। 300 नंबर कैरी कर रहा है, 300 मार्क्स कैरी करता है। अगर 300 मार्क्स ही कैरी करता है, जहां पर एक क्वेश्चन आपके 4 नंबर के होने वाले हैं और साथ में माइनस वन का निगेटिव मार्किंग भी रखा गया है, माइनस वन का निगेटिव मार्किंग भी रखा गया है। मतलब ये समझ के चलिए कि अगर आप एमबीए टॉप कॉलेज में जाना चाहते हैं तो आपको स्कोर कितना करना पड़ेगा। अब यहां पर प्रीवियस ईयर ट्रेंड अगर हम देखें, प्रीवियस ईयर पेपर की एनालिसिस अगर हम करें तो क्या कट ऑफ गया, क्या पेपर का लेवल था। पेपर का लेवल जो है वो इजी टू मॉडरेट ही आता है, ठीक है, इजी टू मॉडरेट पेपर का लेवल रहता है, जहां पर आपको कुछ सवाल मॉडरेट लेवल के होंगे, कुछ सवाल जो है वो हर विद्यार्थियों के लिए मॉडरेट है, डिफिकल्ट हो सकता है, है ना। तो 75 क्वेश्चंस में 300 मार्क्स आपको मिलेंगे और इस 300 नंबर में अगर आप चाहते हैं कि अच्छे एमबीए कॉलेज में पहुंचना है, अच्छे एमबीए कॉलेज में पहुंचना है तो 240 मार्क्स या 240 से एबव आपको स्कोर करना पड़ेगा एक अच्छे एमबीए कॉलेज में पहुंचने के लिए, ठीक है। नहीं तो आपके लिए थोड़ी सी दिक्कत होती है अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो। अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं तो पेपर का लेवल इजी टू मॉडरेट, कुछ क्वेश्चंस मॉडरेट लेवल के होंगे। एक अच्छा कट ऑफ जो जाएगा जनरल के लिए वो जाएगा लगभग 240 मार्क्स। वहीं पर जो हमारे ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के कैंडिडेट होते हैं उनके लिए 230, ठीक है। तो एमबीए के लिए थोड़ा सा कट ऑफ हाई जाता है अगर अच्छा कॉलेज में जाना है, बीएचयू में जाना है अगर, है ना, और भी कॉलेज हमारे लिए हैं, लेकिन टारगेट होगा 240 मार्क्स जहां पर आपको स्कोर करने पड़ेंगे, ठीक है। अब यहां पर थोड़ा सा बात करते हैं कि इसके लिए गाइडेंस जो है, इसके लिए एक मेंटोरशिप जो है वो कैसे हमें मिल सकता है कि एक प्रॉपर गाइडेंस में अपनी तैयारी जो है वो हो सकती है। एक आपको मैं ईमेल आईडी दे रहा हूं जहां पर आपको करना है मेल, ठीक है, जहां पर आपको मेल करना है।
ये ईमेल आईडी किसका है? तो मेरा है, ठीक है। ये मेरा ईमेल आईडी है जहां पर आप मुझसे बात कर सकते हैं, जहां पर आप मुझसे अपने प्रॉब्लम्स को डिस्कस कर सकते हैं, जहां पर आप मुझसे एडमिशन के संबंधित बात कर सकते हैं। अगर आपको हमारे बैच में एडमिशन चाहिए एक अच्छी तैयारी करने के लिए, अगर आप सीयूईटी पीजी की बात करो तो सीयूईटी पीजी में one and only platform Adda 247 है, जहां पर कंप्लीट बेहतरीन तैयारी जो है वो मैक्सिमम पेपर कोड के लिए कराई जाती है और मैक्सिमम नंबर ऑफ विद्यार्थी हर बार सिलेक्शन यहां पर लेते हैं। तो ये मेरा ईमेल आईडी है जहां पर आपको मुझसे करना है कॉन्टेक्ट। और बैच में अगर आपको डिस्काउंटेड फीस पर एडमिशन चाहिए, डिस्काउंटेड फीस पर चाहिए, तो उसके लिए कूपन कोड है, मैं आपको दे रहा हूं, इस कूपन कोड का यूज कर लीजिएगा, ठीक है। कूपन कोड होगा सोनू एट्टी, ठीक है। ये कूपन कोड यूज कर लेना, आपको डिस्काउंट मिल जाएगा, डिस्काउंट फीस, फीस जो है डिस्काउंट पे चला जाएगा। और साथ में इस कूपन कोड का एक और बहुत बड़ा महत्व है, जब आप एडमिशन लेंगे इस कूपन कोड के तहत तो आपको, आप मेंटोरशिप के लिए एलिजिबल हो जाते हैं बैच के साथ, ठीक है। तो आप सभी मुझे इस ईमेल आईडी पर मुझसे बात कर लीजिए, कांटेक्ट कर लीजिए। जब आप मुझे मेल करेंगे तो आप अपना नाम और आप अपना फोन नंबर जरूर शेयर करिएगा उस मेल में, मैसेज में, ताकि मैं आपको डायरेक्ट कॉल करके आपसे बात जो है वो कर पाऊं। अब हमारे बैच कौन से हैं उसके बारे में एक बार जान लेते हैं। अगर आप तैयारी एमबीए की कर रहे हैं तो अड्डा 24/7 के एप्लीकेशन में या फिर वेबसाइट पर जाकर ऑल कोर्सेज को करना है select, UG and PG entrance exam को करेंगे सेलेक्ट, उसके बाद आप करेंगे सीयूईटी पीजी और फिर जनरल पेपर coqp12 आपको दिखेगा, इस पर करेंगे क्लिक, तो यहां पर आएगा आपका तेजस बैच। इस पर क्लिक करने के बाद फिर यहां पर चले जाएंगे बाय नाउ। और अभी मैं आपको बता दूं, अभी यानी कि अभी जो, अ, 26 नवंबर और 27 नवंबर, ये दो तारीख ऐसे हैं जहां पर लीस्ट प्राइस, सबसे कम प्राइस में बैच अवेलेबल है, ठीक है, डिस्काउंट डेज चल रहे हैं। तो यहां पर क्या करना है, कूपन कोड मैंने आपको दिया है, इस कूपन कोड पर जाकर आप सभी क्या करेंगे, यहां पर वो कोड डालेंगे SONU80, कूपन कोड में सोनू एटी पुट कर देंगे और यहां पर जैसे ही अप्लाई करेंगे प्राइस जो है ये कम हो जाएगा और ये प्राइस थोड़ा सा कम होकर और 40% डिस्काउंट आता है और सिर्फ और सिर्फ 6574 में आपको ये बैच मिल जाता है। तो आप सभी अगर एडमिशन चाह रहे हैं तो इस वक्त आपके पास बहुत बड़ा मौका है, तो 40% डिस्काउंट पर आपको ये बैच जो है वो मिल जाएगा, या कोई भी बैच 40% डिस्काउंट पर महापैक तक भी आपको बहुत सस्ता, बहुत ही डिस्काउंटेड फीस में अवेलेबल कराया जा रहा है। तो फटाफट जाइए, मुझे मेल करिए, मुझसे बात करिए और डिस्काउंटेड फीस पर जो लीस्ट प्राइस अवेलेबल है उस पर आप सभी अपना एडमिशन जो है वो हमारे साथ करवा सकते हैं एक बेहतरीन तैयारी करने के लिए, ठीक है। पूरा पर गाइडेंस में तैयारी जो है कराई जाएगी, ठीक है। सो, आ, इस वीडियो में हम यहीं तक देखेंगे और कृपया कर कर थोड़ा सा भी भटकिए मत, ठीक है। अगर आप एमबीए करना चाहते हैं पीजी से, सीयूईटी पीजी एग्जाम के तहत, ठीक है, तो थोड़ा सा आपको 300 में स्कोर करना पड़ेगा अच्छे नंबर, अच्छे कॉलेज के लिए, ठीक है। बाकी आप लोग कमेंट में जरा मेंशन कर दीजिएगा कि आप किस कॉलेज को टारगेट कर रहे हैं, सीयूईटी पीजी का एग्जाम देकर आप किस कॉलेज में एडमिशन चाहते हैं, ये कमेंट सेक्शन में जरूर मेंशन कर दीजिएगा। और अगर कोई भी डिफिकल्टीज आप फेस कर रहे हैं अपने प्रिपरेशन में तो वो भी कमेंट सेक्शन में जरूर मेंशन कर दीजिएगा, ठीक है। चलिए, thank you so much, have a good day, take care.